वेल्कम टू टेली एक्स्प्रेस दोस्तों सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में अब बहुत बड़ा ट्विस्ट आ चुका है हो चुकी है अभिनव की मौत लेकिन मरने से पहले अभिनव ने खोला सबसे बड़ा राज वो भी अभिमन्यू के सामने आरोही को लगा बहुत कहानी लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक अपनी चानल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबादें दोस्तों सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में बहुत बड़ा ट्विस्ट आ चुका है अभिनव गिर के मरने वाला है लेकिन उ अभिनव हॉस्पिटल में एडमिट होगा उस समय अभिनव अपनी अंतिम सासे ले रहा होगा और ऐसे में बहुत हैरानी वाली बात होगी वो अभिमन्यू को बुला कर उससे बात करना चाहेगा जी हां ना तो वो अक्षरा से ना अभीर से बलकि अभिमन्यू से बात करेग और ये देखकर हर कोई हरान हो जाएगा और ऐसे में वो अभिमन्यू को अपने पास बुला कर ये कहने वाला है कि भाई जी आप तीनों ही साथ में अच्छे लगते हैं और मैं तो फिजूल में ही जुड़ गया था अक्षियू जी के साथ अक्षिया जी तो आपकी थी कभी मेरी हुई ही नहीं और आपकी मैं अमानत आप ही को लटा रहा हूँ आप तीनों के बीच में मैं जमता नहीं था और इसलिए उपर वाले ने भी वही किया जो सही था वक्त है मेरे जाने का और आप तीनों के एक होने का मैं आपको बता दूँ कि अक्षू और मैं अच्छे दोस्ते हमेशा साथ रहे अब से नाउन में हमने एक दूसरे का साथ दिया वो मेरा सबसे बड़ा सहारा थी, मेरा सबसे बड़ा सपोर्ट थी अब आप उनको संभालिएगा ये सब कुछ जब वो कह रहा होगा उस समय साइड में आरोही भी खड़ी होगी और आरोही ये सुनकर बहुत जादा शौक में होगी कि अभिनव क्या कहे जा रहा है क्योंकि जाहिर सी बात है आरोही तो अभिमन्यू से शादी करना चाहती है लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो सबसे बड़ा रास खोलेगा वो ये खोलेगा कि अभिनव ने जान मूच कर अभिमन्यू का हाथ छोड़ा होगा उस क्लिफ पे से उस पहाड पे से क्योंकि ये रिलाइज हो गया था अभिनव को कि उसकी वज़े से अक्षरा अभिमन्यू अभीर तीनों ही दर्द में हैं और इसलिए उसने अपनी खुद की जान दे दी वेल चहा कर भी कुछ नहीं कर पाएगा अभिमन्यू रोता रहेगा और हाथ थाम कर अभिना वादा ले लेगा अभिमन्यू से की वादा करिए कि आप मेरी दी हुई जिम्मदारियों को सही से निभाएंगे मेरी बेहन को भी संभालेंगे और मेरी नीलम्मा को भी संभालेंगे और अक्षरा और अभीर को भी क्या कहेंगे अब आप हमें कमेंट्स में आप जरूर लिक कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना मुझाएं